अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस video में हम बात करेंगे फ़्लाइट और वैक्सीनेशन update के बारे में। मैं जानता हूं काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं Direct flight का। तो मैं अगर फ्रैंकली आप लोगों को बताऊं कि कब तक फ़्लाइट ओपन होने का चांसेस है, तो इसका फ़िलहाल कोई भी update मेरे पास भी नहीं है। सिर्फ लोग गेस कर रहे हैं कि Flight नॉर्मल बकरीद के बाद से हो जाएगा। लेकिन जहाँ तक मुझे लगता है, जब तक सेकेंड डोज़ का वैक्सीनेशन स्टार्ट नहीं होता है तब तक फ़्लाइट Saudi Arabia नॉर्मल करेगी मुझे नहीं लगता है। रीज़न क्या है मैं बता रहा हूँ। जीएसीए का गाइडलाइंस को देखा होगा, उन्होंने साफ वहाँ पे कहा था जो फुल्ली वैक्सीनेटेड लोग हैं उनको कोई क्वारंटाइन का ज़रूरत नहीं है, और जो लोग बिना वैक्सीन का आएंगे उनको क्वारंटाइन होना पड़ेगा। फुल्ली वैक्सीनेटेड मेंशन करना मतलब इनका प्लान पूरा क्लियर है कि सेकेंड डोज का वैक्सीनेशन जब चालू हो जाएगा, सारे कंट्री में लोग लेंगे, उसके बाद ही फ़्लाइट ओपन होने का चांसेस है, जहाँ तक मैं गेस कर सकता हूँ। और जब भी फ़्लाइट का कोई भी ऐसा update आता है तो मैं आप लोगों तक ज़रूर शेयर करूँगा। फ़िलहाल कुवैत ने अपना फ़्लाइट जो है खोल दिया है बारह कंट्रीज़ के लिए फर्स्ट जुलाई से, लेकिन इसमें हमारा एशिया का कोई भी कंट्री नहीं है, तो हमें इस न्यूज़ से कोई इम्पैक्ट पड़ने वाला नहीं है। अगर हमारा एशिया का कोई भी कंट्री कुवैत के साथ में नॉर्मल होती फर्स्ट जुलाई से, तो हम कुवैत का सहारा लेके सऊदी अरब आ सकते थे, बट ये ऑप्शन भी नहीं है क्योंकि इसमें ज़्यादातर अमेरिका, इटली, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। जो लोग फ़्लाइट का ज़्यादा वेट कर रहे हैं, मैं उनको एक सजेशन दूंगा। जो लोग छुट्टी गए हैं, फंसे हुए अपने होम कंट्री में, अगर आपका वीज़ा या इकामा एक्सपायर होने वाला है, आप उसको एक्सटेंड करा लीजिए। वीज़ा एक्सटेंड का बहुत कम कॉस्ट होता है, तीन सौ रियाल में तीन महीने के लिए आपका एक्सटेंशन मिल जाता है। वही अगर किसी का इकामा एक्सपायर होने वाला है तो उसके लिए बस आपको गारंटर देना पड़ता है। कोई कंपनी गारंटर लेके आपका इकामा को रिन्यू करती है और कोई कोई कंपनी जो है इकामा को रिन्यू भी नहीं करती है। अभी बहुत अच्छा रूल आया है, तीन महीने के लिए भी इकामा रिन्यू कर सकते हैं। तो आप अपना कंपनी को अप्रोच करके एटलीस्ट तीन महीना का एक्सटेंशन करा लो। इधर उधर हो के ज़्यादा पैसा वेस्ट करके आप मत आओ। सेकेंड डोज का वैक्सीनेशन स्टार्ट है, इंशाअल्लाह ईद के बाद उम्मीद कर रहा हूँ फ़्लाइट नॉर्मल हो जाएगा, उसके बाद आप आराम से आ सकते हो। तो आइए अब हम बात करते हैं वैक्सीनेशन की दोस्तों। तो अगर हम Saudi Arabia में वैक्सीनेशन की बात करें, आप लोगों ने सुना होगा कि अब सेकेंड डोज का अपॉइंटमेंट आप लोग ले सकते हो, आपको मिल रही है। सेकेंड डोज का अपॉइंटमेंट और वैक्सीन सिर्फ उनको मिल रहे हैं जो लोग हज के लिए अप्लाई किए हैं, जो लोग हज को जाएंगे सिर्फ उनके लिए ये है। नॉर्मल लोगों के लिए अभी तक सेकेंड डोज का कोई कंफर्मेशन नहीं है, बट जुलाई से इंशाअल्लाह सबको मिलना स्टार्ट हो जाएगा।
इसके अलावा Saudi Arabia में जो लोग 12 से 18 साल के बच्चे हैं उनके लिए भी अब Vaccine लेने का फ़ाइज़र को अप्रूवल मिल चुका है। फ़ाइज़र का Vaccine आप लोग को लगेगी। अगर आपका कोई भी बच्चा है जिनका उम्र 12 से 18 साल के बीच है तो उनके लिए आप अपॉइंटमेंट बुक करिए, उनको भी Vaccine दिला सकते हैं। दूसरा अपडेट दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के ऑफिसर का बयान है कि कोई भी बंदा जो यहाँ पे रहता है अगर वो Vaccine नहीं लेता है तो उसके लिए उन पे कोई भी फ़ाइन वगैरह नहीं है, कोई बात नहीं अगर वो Vaccine नहीं लेता है। बट कंडीशन ये है कि फर्स्ट अगस्त से आपको कहीं भी जाने के अलाउ नहीं मिलेगा। ना आप कोई मॉल पे जा सकते हैं, ना वर्क प्लेस पे जा सकते हैं, ना कोई गवर्नमेंट ऑफिस में जा सकते हैं। फ़ाइन तो नहीं है अगर आप Vaccine नहीं लेते हैं तो, बट आपको कहीं अलाउ भी नहीं मिलेगा। तो इनडायरेक्टली इनका ये कहना है कि आप Vaccine ले लो, अदरवाइज़ आप कहीं जा नहीं पाओगे। बहुत लोग स्टार्टिंग में डर रहे थे कि मैं Vaccine नहीं लूँगा, उसका साइड इफ़ेक्ट है, तो ये न्यूज़ उन लोगों के लिए। इसके साथ ही दोस्तों, जो लोग हज के लिए जा रहे हैं, आप लोगों के लिए 48 घंटे के अंदर Vaccine लेने का अथॉरिटी है आपके पास। आपको ना कोई अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत है ना कुछ, आप सिर्फ जाओ कोई भी Vaccine सेंटर में जाके Vaccine लगा सकते हो। इसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का जो स्टेटमेंट है, उन्होंने बहुत अच्छा न्यूज़ शेयर किया सब लोगों के साथ कि सेकेंड डोज का अभी तक जिन्होंने भी कोरोना का Vaccine लिया है कोई भी डेथ रिकॉर्ड नहीं है, यानी जीरो डेथ रिकॉर्ड है उनके लिए। इसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने यह भी कहा है कि कोरोना वायरस से लड़ाई हम तभी जीत सकते हैं जब सारे लोग Vaccine लेंगे। जब सब कोई Vaccine लेंगे तभी कोरोना से बचने का चांसेस है। तो आप लोग भी ये सारी चीज़ों को इग्नोर ना करिए, जितना जल्दी हो सके आप Vaccine लीजिए, सपोर्ट करिए गवर्नमेंट को। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आप लोग को बता देता हूँ, कोविड नाइन्टीन को लेके बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस है। जो लोग रूल्स को तोड़ेंगे, वायलेशन क्रिएट करेंगे, चाहे वो पार्टीज़ करते हो या फिर गैदरिंग करते हो, तो उनके लिए चालीस हज़ार रियाल का फ़ाइन है। याद रखिएगा, जो भी लोग पार्टी करके सेल्फी लेके सोशल मीडिया पे पिक छोड़ते हो ना, खुदा ना करे आपको कोई फ़ाइन आ जाए, तो बी केयरफुल। इसके साथ साथ जो वर्कर्स गैदरिंग करके कोई भी वायलेशन क्रिएट करते हैं उनके लिए पचास हज़ार रियाल का फ़ाइन है। अगर हम बात करें लास्ट वीक का, एक सप्ताह में सत्रह हज़ार आठ सौ लोगों को वायलेशन का फ़ाइन का मैसेज आया है। दोस्तों हमें और आपको ये सब चीज़ों को सीरियसली इसलिए लेना है क्योंकि आपको पता है यहाँ का रूल और रेगुलेशन क्या है। एक बार अगर आपको चालीस हज़ार रियाल, पचास हज़ार रियाल का फ़ाइन लग जाएगा ना, तो फिर आप सूखे पड़ जाओगे। मैं उम्मीद करूँगा ये video आप लोगों को अच्छी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.